हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से मेरी एक और नई वीडियो में। तो आज मैं आपके साथ जीरा पापड़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और इसे बनाकर आप सुबह की चाय या फिर शाम की चाय के साथ सर्व कर सकते हैं और ये बच्चों को काफ़ी पसंद होती है। इसे बनाकर आप महीने से दो महीने तक भी स्टोर कर सकते हैं, वो भी डिब्बे में भर करके काफ़ी लंबे टाइम तक ये चल सकती है। और आज की रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होने वाली है और बिल्कुल घर के सामानों से बनेगी और मिनटों में बन करके तैयार होगी। सिर्फ पाँच से सात मिनट में हम इसे बना करके तैयार करेंगे। तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी को बिना देरी किए शुरू करते हैं। आज के सुपर टेस्टी सुपर एजी जीरा पापड़ी बनाने के लिए सबसे पहले चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने एक पैन रख दिया है, इसमें हम आधा छोटा चम्मच तेल डाल देंगे। तेल को हम बढ़िया से गर्म होने देते हैं। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाता है तो हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे, एक बड़ा चम्मच इसमें डाल देंगे तिल। और तिल से इन पापड़ियों में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, एकदम क्रिस्पी करारी लगती हैं। तो तिल को मैंने थोड़ा, तेल में जो चीज़ें डाली थी जीरा और तिल, इनको मैंने थोड़ा सा चला लिया है। अब हम इसमें तीन कप पानी डाल देंगे और इस पानी में बहुत ही अच्छा सा उबाल आने देते हैं। तो आप देख सकते हैं पानी में एक बढ़िया सा उबाल आ गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आने के लिए। अब हम पानी में एक बढ़िया सा उबाल लगाया है, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं जिससे कि सारी चीज़ें बढ़िया से मिक्स हो जाएंगी। और पानी में एक बढ़िया सा उबाल आ गया है, गैस को बंद कर देते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच Ajwain, आधा छोटा चम्मच सौंफ, आधा छोटा चम्मच इसमें हम डाल देंगे Kasurimethi, इसको मैंने थोड़ा सा सेक लिया है। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे हींग। हींग डाइजेशन सिस्टम के लिए बहुत ही बढ़िया होती है, पाचन क्रिया को आसानी से हमारा खाना जो भी खाते हैं पच जाता है और कोई भी हमें पेट दर्द वगैरह की शिकायत नहीं होती। अच्छे से हमने गैस को बंद कर दिया है, सारी चीज़ों को मिला लिया है। इसको हल्का सा ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर हमने ले लिया है दो कप लेनी है हमको मैदा। अगर आप इसे गेहूं के आटे से बनाना चाहते हैं तो आप उससे भी इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। सारी चीज़ों को आप इस तरीके से बनाइए और गेहूं के आटे से भी ये जीरा पापड़ी बहुत ही बढ़िया लगती है। इसमें हमने आधा छोटा चम्मच chat masala, आधा छोटा चम्मच dhaniya पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और हम इसमें डाल देंगे खूब भर के हरा भरा फ्रेश धनिया, जिसको मैंने काट के अच्छे से और बढ़िया से धो लिया है साफ करके। और यहाँ पे पानी भी ठंडा हो गया था तो उसे मैंने एक कटोरे में निकाल लिया है। तो यहाँ पर पानी को हमें हल्का गुनगुना सा ही रखना है, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। थोड़ा थोड़ा डाल के और हम एक बढ़िया सा सख्त डो तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, एक साथ सारे पानी को नहीं डाल देना है, वरना तो हमारा जो डो है वो गीला हो जाएगा और बहुत ही अच्छी सी हमारी खस्ता क्रिस्पी करारी जीरा पापड़ी नहीं बनेंगी। तो हमें जितना पानी चाहिए थोड़ा थोड़ा डालते जाएँगे। और यहाँ पर मेरा सारा पानी लग गया था। यहाँ पे मैंने एक बहुत ही बढ़िया सा सख्त डो लगा करके और अच्छे से तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से हमारा डो लग करके तैयार हो गया है। इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं, जिससे कि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और थोड़ा रेस्ट कर लेगा। तो यहाँ पे तेल गरम करने के लिए रख देते हैं। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इनको सेकेंगे। तो यहाँ पर 10 मिनट ख़त्म हुए, हम देख लेते हैं हमारी डो को। तो ये देखिए डो हमारा अच्छे से सेट हो गया है, थोड़ा सॉफ्ट हो गया है। अब हम एक तो मोटी सी लोई तोड़ लेंगे और इसको हाथों से जैसे रोटी बनाते हैं बस उसी तरीके से हमें थोड़ा सा ठीक कर लेना है। और यहाँ पर ले लेना है हमको एक चकला। आप इसे इसे स्लिप पर भी बेल सकते हैं थोड़ा सा क्लीन करके। तो यहाँ पर मैंने चकला ले लिया है जिस पे हम रोटी बेलते हैं। बस रोटी की तरह हमें इसको बेल लेना है, बिल्कुल ज़्यादा पतला भी नहीं रखना, ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना, बस मीडियम साइज़ का इसे हमें रखना है। और एक फोक की सहायता से इसमें छेद कर लेना है एक तरफ से। आप चाहो तो इसमें दोनों तरफ से भी छेद कर सकते हैं। तो इसी तरह हमें रोटी की शेप दे दे करके और सारी हमें जीरा पापड़ी के अंदर बहुत ही बढ़िया से फोक से छेद कर लेना है। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक छोटे सा मेरे पास डिब्बा पड़ा था तो उसका ये ढक्कन है। आप चाहो तो कटोरी या गिलास से भी आप इसका शेप बना सकते हैं। आपको अगर कोई और पसंद है शेप तो आप वो शेप में इन्हें बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आप इन्हें गोल बनाना चाहते हैं तो कटोरी या गिलास से भी आप गोल टाइप में इन्हें बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस ढक्कन से सारे जो जीरा पापड़ी हैं उनको बना करके तैयार करूँगी। इसी तरीके से मैं बाकी सारियों को भी बनाऊँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त हमारी जीरा पापड़ी बन करके तैयार हुई हैं। आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाएं। तो यहाँ पर एक बैच मेरा अच्छे से बन गया है तो इसे मैं थाली में निकाल लेती हूँ और एक बैच और हम फटाफट से बना लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक रोटी और बढ़िया से बेल ली है। इसमें भी हम फोक की सहायता से अच्छे से छेद कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने उसी डिब्बे के ढक्कन से एक बैच और अच्छे से तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं इनको भी मैंने थाली में निकाल लिया और कितनी प्यारी जीरा पापड़ी हमारी बन करके तैयार हो गई है। चलते हैं फिर से गैस की तरफ। गैस पे हमने जो तेल रखा था अच्छे से तेल गर्म हो गया है। एक एक करके हम जीरा पापड़ियों को डालते जाएंगे। जितनी तेल के अंदर आती हैं बस हम उतनी ही डालनी है, ज़्यादा हमें एक साथ तेल में नहीं डालनी है वरना तो ये अच्छे से सिक नहीं पाती और क्रिस्पी करारी ये नहीं बन पाती। तो हमें एक एक बार में आठ से दस जीरा पापड़ी तेल के अंदर डालनी है। इनको हमें दोनों तरफ से बहुत ही बढ़िया से सेक लेना है और गैस को एकदम बिल्कुल मध्यम आंच पर हमें रखना है। अगर आपने गैस को फुल कर दिया तो ये ऊपर नीचे से सिक जाएंगी और अंदर से बिल्कुल भी नहीं क्रिस्पी करारी बन पाएँगी। तो हमें गैस को बिल्कुल धीमी आंच पर रखना है और एकदम बिल्कुल क्रिस्पी करारी होने तक इनको अच्छे से पकाना है। जब इनमें खन खन की आवाज़ आने लगे और ये कट कट से टूटने लगे तभी हमारी क्रिस्पी करारी जीरा पापड़ी बन करके तैयार होती हैं। तो ये वाला बैच हमारा एकदम बढ़िया से अच्छे से सिक चुका है। तो इनको हम छलनी में आसानी से निकाल लेंगे, बिल्कुल स्लो स्लो धीरे धीरे करके हमें इनको निकालना है, क्योंकि तेल काफ़ी गर्म है। काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम जल्दीबाजी में इधर उधर हाथ चल जाते हैं और हम जल जाते हैं, तो हमें बिल्कुल सावधानी से धीरे धीरे इनको निकालना है। मैंने एक बैच अच्छे से तेल में फ्राई करके और इनको निकाल लिया प्लेट में। फटाफट से हमारा तेल पहले से ही गर्म है, एक बैच और डाल देते हैं और इनको भी हम अच्छे से सेक लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा सेकंड बैच भी बहुत ही बढ़िया से सेक करके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी करारी दिखने में लग रही हैं और जब आप इन्हें चाय के साथ सर्व करेंगे तो मज़ा ही आ जाएगा। सुबह या शाम की चाय के साथ हमें ऐसा नाश्ता खाने को मिल जाए तो क्या बात है, स्वाद ही दुगना हो जाता है। इस तरीके से कोई हमें बना करके दे तो यहाँ पर मैं सारी जो हमारी जीरा पापड़ी है उनको बनाकर इसी तरीके से तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने हमारी सारी जीरा पापड़ियों को बना करके और इस तरीके से सर्व कर लिया है। आप देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी करारी हमारी जीरा पापड़ी सेक करके तैयार हुई है। अगर आप इनमें छेद नहीं करेंगे तो ये पूरी के जैसी हो जाती है, फूली फूली, और अच्छा टेस्ट नहीं आता। तो एकदम बिल्कुल क्रिस्पी करारी होने के लिए हमें इनमें एक फोक की सहायता से छेद करने हैं और बढ़िया से हमें इनकी सिकाई करनी है। तो वो सारी पापड़ियों को मैंने इसी तरीके से सेक के तैयार कर लिया है। आप भी मेरी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि आपकी जीरा पापड़ी कैसी बनी। तो आई होप आपको मेरा आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, एक प्यारा सा कमेंट करें और इसे अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। फिर मिलूँगी आपके साथ ऐसी ही एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video.